नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के एग्जाम लवर्स पर और मैं हूं rajan Mahajan। सबसे पहले आप सभी लोगों को भारत के स्वतंत्र होने के और 75 वर्ष पूरे हो जाने के उपलक्ष्य में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऐसे ही हमारे भारतवर्ष में निरंतर स्वतंत्रता के प्रति और अपने देश के प्रति एक देश की भावना हमेशा हम सबके बीच बने रहे, इसी कामना के साथ मैं आज अपने वीडियो को शुरू करूंगा। आज़ादी के अमृत महोत्सव का काल चल रहा है और इस आज़ादी के अमृत महोत्सव में आज 15 अगस्त है और इस 15 अगस्त को हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, भारत के स्वतंत्रता दिवस के रूप में हम जानते हैं। आखिर ये स्वतंत्रता हमको कैसे मिली और इस स्वतंत्रता के पीछे बहुत सारे संघर्ष हुए। कुछ संघर्ष को मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सबके बीच डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक पॉइंट को समझते हैं, आखिर कौन से ऐसे महत्वपूर्ण कारण रहे जिनके माध्यम से हमारा देश भारत आज एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में पूरे विश्व में छाया हुआ है। और आज का दिन हमारे लिए बहुत खास है और इसको जानना भी बहुत ज़रूरी है कि आखिर क्यों, क्या कारण रहे जो हमारा देश इतने दिन तक गुलाम रहा और उस गुलाम होने के बाद फिर स्वतंत्र कौन से माध्यमों से, कौन से महान लोगों के द्वारा, किस किस प्रकार की संस्थाओं के द्वारा प्रयास किए गए। आज़ादी का अमृत महोत्सव आपका चल रहा है और इस अमृत महोत्सव का समय 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में है और 75 वर्ष 75 सप्ताह तक चलने वाला ये उत्सव 12 मार्च 2021 से स्टार्ट होकर के आपका 15 अगस्त 2023 तक चलने वाला है और इसको आप याद रखिएगा, एग्जाम में इसका प्रश्न भी आएगा। अब हम लोग आगे चलते हैं। आज आप लोगों ने बहुत बढ़िया से अपने देश का har ghar tiranga अभियान चल रहा था 13 से 15 अगस्त के बीच में, इसमें आपने देश का नेशनल फ्लैग यानी राष्ट्रीय ध्वज फहराया होगा और विभिन्न प्रकार के अवसरों में आप शामिल होकर के देश के उस महत्वपूर्ण गर्व के पल को आपने महसूस किया होगा। तो चलिए उसी तिरंगा की आन बान और शान को आगे लेकर के इस वीडियो को मैं आगे चलता हूं लेकर के भारत का राष्ट्रीय आंदोलन। इस राष्ट्रीय आंदोलन के माध्यम से हम लोग 1857 से 1950 के बीच देश में होने वाली कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं पर मैं डिस्कस करूंगा। बहुत सारी ऐसी घटनाएं हैं जो हमारे देश को स्वतंत्रता के लिए आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण साबित हुई। सबसे पहले नाम आता है 1857 का प्रथम स्वाधीनता संग्राम या भारतीय स्वतंत्रता संग्राम, जिसमें बहुत सारे लोगों ने भारत के जो अंग्रेजी शासन के खिलाफ है क्रांति का बिगुल बजाया और उस बिगुल में आप चित्र में देख रहे होंगे झांसी की रानी महारानी लक्ष्मीबाई, इनका चित्र दिख रहा है और इनके साथ और भी बहुत सारे लोग थे। दिल्ली देखें बहादुर शाह द्वितीय यानी उनको जफर बोलते थे, बेगम हजरत महल लखनऊ से, कानपुर से नाना साहब, ग्वालियर और झांसी से तात्या टोपे, लखनऊ सॉरी लखनऊ तो आपका बेगम हजरत महल था, बरेली खान बहादुर खान, इलाहाबाद और बनारस से मौलवी लियाकत अली और बिहार से कुंवर सिंह ये महत्वपूर्ण व्यक्ति थे जिन्होंने 1857 की क्रांति, जिसको भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है, इसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इसी क्रांति की चिंगारी को आगे बढ़ाते हुए काफ़ी दिन तक ये देश के अंदर एक प्रकार से देश के लोगों को जोड़ने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती रही। लेकिन एक ऐसी संस्था की आवश्यकता महसूस हुई जो देश के लिए और देश के साथ साथ देश की स्वतंत्रता के लिए कुछ महत्वपूर्ण कदम बढ़ा सके और उसमें एक मील का पत्थर शामिल हुआ इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। आज के इस वीडियो में आपको जो डिस्कस कर रहा हूँ वो मोस्टली चीज़ें हैं कि देश की आज़ादी से रिलेटेड और साथ ही साथ आपके जीएस, क्योंकि मैं आपको पढ़ाता हूँ जीएस तो मेरा एक मकसद रहेगा कि आप जीएस भी समझें और साथ ही साथ देश के आज़ाद होने की एक महत्वपूर्ण कहानी। 28 दिसंबर अठारह को आपकी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना मुंबई में ए ओ ह्यूम द्वारा की गई। यहाँ पर आप चित्र देख रहे हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक अधिवेशन की पिक्चर है जहाँ पर महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल और भी महत्वपूर्ण लोग यहाँ पर विराजमान हैं। यहाँ अठारह के बाद एक महत्वपूर्ण घटना होती है भारत के इतिहास में, बंगाल विभाजन। बंगाल का जो सेपरेशन होता है 16 अक्टूबर 1905 को, और पश्चिम बंगाल और पूर्वी बंगाल में बंगाल को बांट दिया जाता है। आप वही पश्चिम बंगाल है जो आज है। एक प्रश्न पूछा जाता है पश्चिम बंगाल को आखिर क्यों पश्चिम बंगाल बोला जाता है, तो जब बंटवारा हुआ वो पश्चिम तरफ पड़ रहा था, इसलिए वो बंगाल का जो हिस्सा था पश्चिम में है, इसलिए उसको बोला गया पश्चिम बंगाल। और पूर्वी बंगाल जो था वो आज वर्तमान में हमारे उन्नीस सौ इकहत्तर में जो भारत एक सहयोगात्मक रूप से भारत और पूर्वी पाकिस्तान के बीच जो एक महत्वपूर्ण समन्वय हुआ और उस समन्वय के माध्यम से पाकिस्तान से पूर्वी जो बंगाल है अलग होकर के बांग्लादेश बना। याद रखिएगा पूर्वी पाक ये पूर्वी बंगाल है, आगे जाके ये हमारा पूर्वी पाकिस्तान बनता है बंटवारे के बाद, और फिर आज वर्तमान में आपका बांग्लादेश है। ऐसे ही आगे जाके एक बहुत बड़ी घटना होती है स्वदेशी आंदोलन, जो कि स्वदेशी वस्तुओं को भारत के लोगों को अवेयर करे और जो विदेशी वस्तुएं हैं उनका बहिष्कार करे, ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्वदेशी अपनाएं और देश की जो अर्थव्यवस्था है और देश के लोगों की अवेयरनेस में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए। यहाँ पर महात्मा गांधी जी का काफ़ी ज़्यादा योगदान स्वदेशी आंदोलन में। मुस्लिम लीग की स्थापना, मुस्लिम लीग प्रश्न आता है उन्नीस सौ छह, तीस दिसंबर उन्नीस सौ छह में इसकी स्थापना होती है और ये ढाका आज के वर्तमान में बांग्लादेश में है। अली बंधुओं द्वारा आगा खां जैसे महत्वपूर्ण व्यक्ति मुस्लिम लीग के सदस्य थे और इस मुस्लिम लीग को उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ उसके लिए जिम्मेदार माना जाता है। ऐसे एक महत्वपूर्ण पार्टी बनकर निकली गदर पार्टी, जो कि भारत में तो नहीं बनी लेकिन ये कनाडा और अमेरिका में रह रहे भारतीयों के द्वारा बनाई गई थी, जिसमें सरदार सोहन सिंह भाकना इसके संस्थापक सदस्य के रूप में जाने जाते हैं। सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में इसका मुख्यालय बना और इस गदर पार्टी, गदर का मतलब जानते हैं आपने, सात गदर मूवी भी देखी हो, उस गदर मूवी में इसके बारे में बताया गया है। गदर का मतलब एक प्रकार से क्रांति से ही होता है और ये भारत में रहकर तो बहुत सारी क्रांत क्रांतिकारी गतिविधियां चल ही रही थी। भारत के बाहर रहकर भी बहुत सारे देश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी अपने अपने रूप से सक्रिय भूमिका निभा रहे थे। उसी कड़ी में आगे होम रूल लीग, यहाँ पर एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक की आप पिक्चर देख रहे हो। होम रूल लीग यानी स्वदेशी शासन, होम रूल का मतलब स्वदेशी यानी गृह शासन जिसको बोला जाता है और भारत के द्वारा शासन किया जाए बहुत सारी चीज़ों में। यह मूवमेंट चलाया गया 1916 में एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक द्वारा। ऐसे ही एक महत्वपूर्ण घटना होती है सूरत विभाजन, यानी 1907 में कांग्रेस नर्म और गर्म दल के बीच कुछ दरार पड़ जाती है और उसके बाद 1916 लखनऊ अधिवेशन में ये कांग्रेस और साथ ही साथ मुस्लिम लीग के बीच समझौता होता है, गर्म दल और नरम दल के बीच भी समझौता होता है और फिर कांग्रेस की अपनी यात्रा 1916 से आगे बढ़ती है, जिसको हम लोग लखनऊ समझौता के नाम से, लखनऊ पैक्ट के नाम से जानते हैं। आगे हम लोग देखेंगे ये आंदोलन है हमारा महात्मा गांधी जी का। इस आंदोलन को हम लोग देख सकते हैं, ये आंदोलन है आपका एक प्रकार से बिहार में चंपारण सत्याग्रह जिसको बोला जाता है और उस चंपारण सत्याग्रह में महात्मा गांधी जी तीन कठिया प्रथा आपने पढ़ी होगी, उसके विरोध में आपके बिहार गए थे और वहाँ पर उन्होंने इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभा करके भारत में पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग किया, जो कि 1917 में हुआ था और उसका शताब्दी वर्ष भी हो चुका है। चंपारण सत्याग्रह बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो चंपारण आपके बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है। रॉलेट एक्ट, इसको ब्लैक रूल कहा जाता है, काला कानून, और इस काला कानून की एक बहुत बड़ी समस्या बनकर निकला जब भारत में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। रॉलेट एक्ट का मतलब बिना वकील और बिना दलील के था कि आपको किसी कारण से यदि शक के दायरे में भी देखा जाता तो आपको बिना बताए, कोई कारण बताए जेल में डाला जा सकता था ब्रिटिश शासन द्वारा। उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड, जो कि जलियांवाला बाग आपके अमृतसर पंजाब में पड़ता, वहाँ पर एक घटना होती है। जलियांवाला बाग की जो घटना है, भारत के जो इतिहास है, स्वतंत्रता संग्राम में एक महत्वपूर्ण घटना थी। 1919 में इस घटना में लगभग 1000 से ज़्यादा लोग मारे जाते हैं और ये कारण था वही रॉलेट एक्ट का विरोध, जिसमें डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की रिहाई को लेकर लोग इकट्ठे हुए। बैसाखी का दिन था और उस बैसाखी के दिन जलियांवाला बाग में लोग इकट्ठे हुए। जनरल ओ डायर द्वारा गोली चलाने का आदेश दिया जाता है और उस दौरान लगभग 1000 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। ये भारत के इतिहास की एक बहुत महत्वपूर्ण घटनाओं में से। उसके बाद हम लोग आगे समझेंगे असहयोग आंदोलन। असहयोग का मतलब होता है कि सहयोग ना करना। 1914 से 1919 तक प्रथम विश्व युद्ध होता है और उस विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन सरकार द्वारा यानी ब्रिटिश शासन द्वारा ये आश्वासन दिया गया कि हम भारतीयों का सहयोग करेंगे, लेकिन सहयोग न करने के कारण महात्मा गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन चलाया जाता 1920 में। और इस असहयोग आंदोलन के बाद एक घटना घटती है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं, 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड। चौरी चौरा ये आपका गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और वहाँ पर थाना जो जिस प्रकार के हम लोग आज देखते हैं उसी प्रकार का थाना था। उस थाने में 21 लोगों सहित जो थानेदार थे वहाँ को उनको जला दिया गया था और इस घटना से प्रभावित होकर महात्मा गांधी जी ने आहत होकर अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया 1922 में। और ये चौरी चौरा कांड आपका उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे काकोरी कांड, जिसको हम लोग काकोरी ट्रेन डकैती बोलते हैं या ट्रेन संयंत्र बोलते हैं। और काकोरी आपका ये पड़ता है लखनऊ के पास। रोशन सिंह, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खां, ये जो अमर शहीद थे, इनके द्वारा काकोरी ट्रेन डकैती की गई थी। ये डकैती एक प्रकार से आज की डकैती से बहुत भिन्न थी, क्योंकि ये डकैती जो आज हम करेंगे तो वो अपने स्वार्थ के लिए, लेकिन उन्होंने देश के लिए देश का खजाना लूट कर जा रही ट्रेन को लूटने का काम किया था। काकोरी कांड उन्नीस सौ आपके जब देखें 1925 में होता है, 9 अगस्त 1925 को। नेक्स्ट देखें सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी हम लोग विनय करेंगे और विनय के साथ उनकी अवज्ञा भी करेंगे। आज्ञा का पालन न करना अवज्ञा कहलाता है। तो इसी के माध्यम से 1930 में महात्मा गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया। 1930 में इस आंदोलन के माध्यम से महात्मा गांधी जी ने साबरमती आश्रम से चलकर दांडी की यात्रा की। दांडी जो कि आपके समुद्र किनारे वहाँ नमक बनता था और नमक कानून का विरोध करने के लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया गया। 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन चला और इसको हम लोग दांडी यात्रा के नाम से जानते हैं। गांधी इरविन समझौता, इसके बाद महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, गोलमेज सम्मेलन यानी लंदन में तीन गोलमेज सम्मेलन हुए। उन गोलमेज सम्मेलनों में से एक सम्मेलन था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, जिसमें महात्मा गांधी जी को मना कर ले जाने के लिए समझौता किया गया लॉर्ड इरविन और महात्मा गांधी के बीच 5 मार्च 1931 को। और उसी लॉर्ड इरविन समझौते के बाद एक और बहुत बड़ा समझौता होता पूना पैक्ट। पूना पैक्ट 1932 में होता है, 26 सितंबर 1932 को, जो दलित समुदाय या दलित वर्ग और महात्मा गांधी के बीच, जिसमें दलित वर्ग को लोगों के लिए प्रतिनिधित्व को लेकर ये बात की गई थी पूना पैक्ट में। पूना आपका महाराष्ट्र में पड़ता है, जिसको हम लोग पुणे बोलते हैं, और महात्मा गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच ये फैक्ट हुआ था। ऐसे ही एक आगे घटना होती है भारत छोड़ो आंदोलन। भारत के स्वतंत्रता की जो आखिरी आंदोलन के रूप में जिसको हम देख सकते हैं भारत छोड़ो आंदोलन था। ये अपने आप का सबसे बड़ा आंदोलन माना जाता है और ये महात्मा गांधी जी द्वारा चलाया गया था भारत छोड़ो यानी महात्मा गांधी जी द्वारा अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा दिया गया और साथ ही साथ करो और मरो का एक, जैसे कहते हैं ना, जोश भरने वाला, देश की क्रांति को धार देने वाला नारा दिया गया। और इस भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का परिणाम रहा कि फिर अंग्रेजी शासन की नींव हिल गई और अंग्रेजी शासन द्वारा भारत को छोड़कर जाने का निर्णय लिया गया। और फाइनली फिर बहुत सारे मिशन बने, क्रिप्स मिशन, कैबिनेट मिशन आया, बेबेल मिशन भी उससे पहले आया, तो कई सारे मिशन के माध्यम से फाइनली लॉर्ड माउंट बेटन को भारत का वायसराय बनाया गया, अंतिम गवर्नर जनरल बनाया गया और उनके द्वारा 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को एक माउंटबेटन प्लान या माउंटबेटन योजना प्रस्तुत की गई और उसके माध्यम से भारत जो एक अपने आप में देश था, अखंड देश था, उसको खंडित किया गया, यानी भारत को भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग डोमिनियन स्टेट में बांट दिया गया। और उसके बाद फाइनली 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम लोग एक स्वतंत्र भारत, और आज उसके 75 वर्ष की याद में हम लोग आज आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। तो उन्नीस सौ सैंतालीस हमारा भारतीय स्वतंत्रता का जो कानून पास हुआ 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, और उसके बाद 15 अगस्त को हमारा भारत एक स्वतंत्र देश के रूप में पूरे विश्व पटल में सामने आया। यहाँ पर हम लोग समझें तो पाकिस्तान का जो स्वतंत्रता दिवस है वो 14 अगस्त को मनाया जाता है और 14 अगस्त को भारत सरकार द्वारा विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसको आप याद रखिएगा, ये बहुत अच्छे से एग्जाम में प्रश्न आने वाला है। और 75 वर्ष हो जाने के उपलक्ष्य में बहुत सारे आज़ादी से रिलेटेड प्रश्न बनेंगे, तो इस वीडियो पर मैंने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। और जब देश आज़ाद हुआ, आज़ाद होने के बाद भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ, उस बंटवारे में लाखों भारतीय जो कि पाकिस्तान के रास्ते भारत आ रहे थे या भारत से पाकिस्तान जा रहे थे, तो वहाँ पर बहुत सारी घटनाएं हुई, लाखों लोग मारे गए। और उस घटना के बाद महात्मा गांधी जी बहुत ज़्यादा आहत थे, लेकिन महात्मा गांधी जी अब काफ़ी वृद्ध हो चुके थे। उसके बाद एक समय ऐसा भी आता है 30 जनवरी 1948 को कि महात्मा गांधी जी की भी हत्या कर दी जाती नाथूराम गोडसे द्वारा, और महात्मा गांधी जी शहीद हो जाते हैं देश के लिए। ये है भारत में एक महत्वपूर्ण पड़ाव, महात्मा गांधी जी की जीवन लीला की समाप्ति। और फाइनली 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हो जाता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये भारत की प्रारूप समिति थी जो संविधान बनाने वाले उसके अध्यक्ष थे। संविधान सभा बनी और उस संविधान सभा में स्वतंत्र भारत के 299 सदस्यों द्वारा संविधान बनाया गया और फाइनली 26 जनवरी 1950 को संपूर्ण भारतवर्ष में संविधान को लागू किया गया। उसके बाद भारत एक गणतंत्रात्मक यानी रिपब्लिक स्टेट बना और आज हम लोग लोकतंत्रात्मक और लोकतंत्रात्मक के साथ गणराज्य भी है। तो भारत एक संप्रभुत्व है ना, जैसे हम लोग अपनी प्रियम्बल में बोलते हैं कि we are the people of India, हम भारत के लोग एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, यानी हमारा जो भारत है वो संप्रभु है, लोकतंत्रात्मक भी है और गणतंत्रात्मक व्यवस्था के साथ चलने वाला है। तो फाइनली ये थी आपकी स्वतंत्रता को लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक की पूरी जर्नी। मैंने आपको उन्नीस सौ सैंतालीस, पचास और अठारह सौ पचासी से शुरू किया था, अठारह सौ सत्तावन से सॉरी, और पूरी कहानी आपको एक छोटे से वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास किया। आज आज़ादी का दिन है और इसलिए मैंने आपको ये वीडियो बताने का एक छोटा सा प्रयास किया। आई होप आपको ये वीडियो और ये जानकारी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो में। तब तक अपना रखिए ख्याल। Thank you all of you.